तो दोस्तो कैसे आप लोग मुझे उम्मीद है कि आप लोग सब जोड़ अच्छे होंगे दोस्तो आज हम लोग बाते करने वाले Redmi Note 9 Pro Max के बारे में हाँ दोस्तो इस फोन के बारे मैं पहले ही बाते करना था लेकिन दोस्तो तुरा सा लेठ हो गया चलिए कोई बात नहीं बात के बारे में और भी ज्यादा अच्छा से जान पाएंगे लेकिन दोस्तो इस वीडियो में हम लोग बाते करेंगे Redmi Note 9 Pro Max के बारे में तो नमस्कार दोस्तो मेरा मेरा आज आप देख रहे हैं मेरे और आपके अपने चैनल टेकनिकल वारगेनिंग और इस वीडियो में हम आपको एक लेकिन प्रेट के बाते कर लेते हैं तो जहतक बत रहे हैं दिजाइन के दू कि अपको ऑल जहां आपको को देखन को बहुत आची है तो ऐसे में वह पीछे में आपको च्छार कमरे क कैसे डप देनुको मिल जाता है तौ congr ब्लाक लार का लेयर को लेकिन फोन के पीछे में को किस भी तरह का फिंगरपींड सेंसर देखने पन जाता है तो इसे में फोन के सामने में आपको जो दिस्प्ले के ओपर तरह अगर अघ्र माधने कए तो जो भी है दोस्तों फोन के डिस्प्ले का 14 बेजल कफी कम देखने को मिलता है और दोस्तों फोन कफी अच्छी दिख रहा है कफी बहतर देख रहा है काफी खुबसरत दिख रहा है मतलब जो आपका Redmi Note 9 पर है ना 70 से मौईसे ही दिख रहा है दोनों फोन में आपको नोट 9 पर है और कॉन सा रेड़ी नोट 9 पर मैक से तो जो भी दोस्तों देखने में बहुती अच्छे दिख रहा है फोन कफी अच्छे अच्छे कलार के साथ फोन दोस्तों मार्केट में आता है बहुती बहतर होने वाला आपको गोल्डे ग्लास अबको पॉडेक्शन आग ओकूलों मिल जाता है मिणों नियुका इने की सप्रहिनली चाइए वह सब्सस्क्राइए Shaft कि तो लिगनले लेकिन मेरे खियाल सब्सक्राइब 9 की आज की रेट में इस प्राइज में आइपिस दे रहे हो और साथ में आइपेस डिस्प्ले में हम लोगों को जहें नाइटी आइपेस का रिफ्रेश्ट देनों को मिलता है। मतलब दोस्तों जब सेम प्राइज में नाइंटी है डिस्पले बाले फोन आवल आवल है तो इस फोन में बीजिक दिस्पले बाले फोन जड़र देना चीए था नहीं तो फोन का डिस्पले होना नहीं तो आपको देखनों बेलता है साथ में आपको देखने को मिलता है एड़ी नोट 618 जीप्यू तो ऐसे में मेरे ख्याल से फोन का जो प्रोसेसर है थोड़ा सा और अच्छा होना चीए था कि कि वाई सेम प्राइस पॉइंट में हम लोगो जहें कि सेवें थाटिटी जी करना हो चुग तो सेवें टॉइंट इद्यूडरी लेकिन अफिकी आपको उतने जाधा नहीं मिलेगा देखने अंतर के प्रोफ़ोवेंस में लेकिन फिर वी दूस्तों अकर देह आता है तो प्रोफ़ोवेंस की तो आईसे मचैशे संवें को और कि आपप गंगे कोई दीक्कत नहीं है जिसमें से एक हो गया आट मेगा दूसरा हो गया तो आईशे पको 64 मेंचाथ यह दुस्तो फोनेघ्ट को सिंदो एक मेंचाथ का मेंचा वाला है दूस्तो आधु आपको 12 मेंचाथ रूट को अच्छी बात है वह एक दिप सेंसर होने वाला है पी मैक्रो लेंच वाला है साथ में फोन पात stat को एकशनन वाला है जो जोicit पून का कैमेरा से आप जो 960 fps में शलो मोशन वीडियो भी रेकोडिंग कर पाएंगे साथ में फोन का कैमेरा में आपको जो पोर्टेट मोड ब्यूडी मोड नाइट मोड ऐसे का रेमोड देखने को मिलेगा जिसका मदर से आप जो अच्छा आच्छा फोटो घिच पाएंगे जिसका मदर से आप जो फोन का सेल्फी कैमेरा से भी रात को जो है अच्छे खासे सेल्फी निकाल पाएंगे मतलब फोन का बैक कैमेरा सेल्फी कैमेरा दोनों बहुत ही बढ़िया होने वाला है मतलब फोन का जो कैमेरा से डपने दोस्त आपको अच्छे खासे देखने को मि बैटरी मेंटाइगा आप अगर गेमिंग वेकरा करते हैं तो फिर भी आपका फोन का बैटरी है ना दिन भरत तो आराम से चल जाएगा और आराम से का फेजर तक वेटरी का पाएंगे फोन से आपको दूस्त बैटरी काफी बड़े होने वाला है तो ऐसे में अगर नॉर्माल आप अगर एक नॉर्माल यूजर है उतने तक गेम नहीं खेलते खाली ब्राजिंग बगारा करते फोन में बाते बगारा करते दोस्तों तो आराम से अपका फोन का बैटरी देर दिन दो दिन तक भी चल सकता है तो आइसे में फोन का जो चार्जर है ना भी आपको सुपर फास पोड़ें सेंसर देहने को मिल जाता है मतलब कोई सेंसार फोन में आपको सेखना को नहीं मिलागा जो की बहुत एक अच्छी बात है साथ में फोन में आपको जिछने पाएंगे जो कि बहुत एक अच्छी बात है साथ में एक फोन में नवीक के सपोर्त मतलब अध्य धे прек CNN में फोन ऑफ को मिलाता है पाउं और साथ में आपको फोन में देखने को मिल जयाएं था आपको देखने मिल जावा है ईसे मैं आपको एक बात बताना चाहलूगा दिके दोस्तो इये जो मिया 11 है ना इसमें क्या होता है कि मैं कभी सरा एड्स के सामना आपको करना प्रेगा धोस्तों हम देखें है कि मिउए 11 कभी सरे आते रहता है तो इसका भी दश्टो थ्रसा आपको पहले से सोच राखनाई कि वे फोन में कभी सरा एड्स जो आपको देखनों मिल जाएगा और इस फोन के सबसे अच्छी बात है कि दोस्तों फोन में आपको 3.5 म का ओडियो जैक देखनों मिल जाता जो कि बहुत एक अच्छी बात है यह चीज़ दोस्तों रेडमीन प्राइस की तो मेरे ख्याल से फोन का प्राइस थोर असा ज्यादा रखा गया है तुछिवा इस प्राइस पॉइंड में हम लोगों और भी मतलाब अच्छे प्रॉइसर वाले फोन आच्छे डिस्पर वाले फोन देखनों मिल याता है का चीज़ब क है तो मेरे ख्याल से फोन का प्राइस असा और कम होना था और सब्रेक्र के का मिलता है और प्रूसेर अगर 730G होता तो सबसे बहतर होता बाद बैकि 720G भी अच्छा है बाद बैकि आपको अगर प्रोसेस करने का माने दोस्ता प्रोसेस कर सकते लेकिन एक बार थोड़ा सा इसका मतलब ऑल्टरनेट जो सरे फोन मार्केट में आवो लेवले उसको थोड़ा सबको मेरेखल साब अगर देख लेंगे उस अरे फोन को तो अच्छे रहेगा बात बैकि इस फोन को भी आप प्रोसेस कर सकते कोई दिख्यात नहीं दोस्तों एक अच्छे कासे फोन होने वाला है हम खराब नहीं कह रहे हैं हम यह नहीं कहरें कि फोन बेकार एक अच्छरा तो जो भी दोस्तों सारे चीज मिला अगर बात करें फोन के तो फोन एक अच्छे खासे फोन होने वाला है इसको प्रूसेस कर सकते तो जो भी दोस्ति यह सरे बाते आप से करने थी मतलब यह था रेडबी नोट नाइन पर मैक्स के बारे में सब कुछ जो कि आपको ही बता प्रूसे करें अपना दोसत आपने फैमीली वाले अज के लिए इतना ही दोस्तों फिर से हजर नए वीडियो के साथ अब तक ले जाहिन बंदबात popped लास्तान गें